Welcome viewers, हाय। आज हम आपके साथ aanto ki safai kaise करनी चाहिए और क्यों करनी चाहिए इस बारे में बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारे आगे आगे आने वाले वीडियो को देख सकें। Aanto ki safai करना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आंतों की सफाई अच्छे से नहीं होगी तो हमें पेट में बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं, जैसे कि कब्ज, गैस और पेट में दर्द रहना, और कब्ज का बड़ा रूप हो सकता है फिर बवासीर। बवासीर बहुत बुरी बीमारी है जो बहुत दर्द देती है। इसलिए आज हम जानेंगे कि aanto ki safai kaise करनी चाहिए। Aanto ki safai के लिए बेजोड़ नुस्खे। पेट की समस्या बहुत बड़ी समस्या होती है, इसकी वजह से हम ना तो अच्छे से काम कर पाते हैं और ना ही अच्छे से दिन बिता पाते हैं। इसलिए आज हम आपको कुछ ऐसे नुस्खे बताएंगे जिनसे आपका पेट बिल्कुल साफ हो जाएगा और आप राहत की सांस ले पाएंगे। पहला नुस्खा, एक गिलास गर्म पानी में दो चम्मच शहद मिला लें, फिर उसमें थोड़ा सा एप्पल साइडर विनेगर मिला लें और इसे अच्छे से घोल लें। इसे पंद्रह दिन तक लगातार लेना है, दिन में एक बार लेना है। इस विधि को पंद्रह दिनों तक लगातार करने के बाद आप महसूस करेंगे कि आपका पेट अच्छे से साफ हो रहा है, आंतों की सफाई हो रही है। लेकिन ध्यान रखें कि इस विधि को आपको सुबह फ्रेश होने के बाद ही करना है और बिल्कुल खाली पेट करना है, काफ़ी असर दिखाई देगा। दूसरा नुस्खा, सुबह फ्रेश हो लें। फ्रेश होने के बाद रोज एक गिलास एप्पल जूस पिए। ध्यान रखें कि यह प्रक्रिया खाली पेट करनी है। इस विधि को रोज करने पर या एक सप्ताह रोज करने पर एक सप्ताह में फर्क नजर आ जाएगा। आपको महसूस होगा कि आपके पेट की अच्छे से सफाई हो रही है और जो प्रॉब्लम पहले आ रही थी, जैसे कि पेट में दर्द होना या गैस होना, वो अभी नहीं हो रही है। नंबर तीन नुस्खा, एक चम्मच त्रिफला चूर्ण लें और रात को सोते समय गर्म दूध के साथ उसको ले लें। हर रोज लेना है और सुबह उठ के आप देखेंगे कि आपका पेट अच्छे से साफ हो गया है। इसलिए आपको ये तीनों में से जो अच्छा लगे, जो सही लगे, वो नुस्खा अपनाइए और राहत की सांस लीजिए, क्योंकि aanto ki safai करना बहुत ही ज़रूरी होता है। आशा है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए प्लीज़ हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Healthy Lifestyle और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। वेबसाइट है W W W dot the healthy lifestyle dot in. धन्यवाद।